नमस्कार दोस्तों, मैं कुलदीप आपका हार्दिक स्वागत करता हूं Topicstudy Studios में। हम चर्चा कर रहे हैं एनसीईआरटी और आरबीएससी बुक्स में आधारित 1000 प्लस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज में। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला question है, राजस्थान में सर्वप्रथम किस राज्य में सती प्रथा को गैरकानूनी घोषित किया गया? राजस्थान में सर्वप्रथम बूंदी राज्य ने सती प्रथा को गैरकानूनी घोषित किया था। अगला question है, किस प्रथा के अनुसार पत्नी अपने पति को छोड़कर किसी अन्य पुरुष के साथ भी रह सकती है? नाता प्रथा में पत्नी अपने पति को छोड़कर किसी अन्य पुरुष के साथ रह सकती है। अगला question है, जीवन का अंतिम संस्कार होता है। जीवन का अंतिम संस्कार अंत्येष्टि होता है। अगला question है, मुच्छाला महावीर का मंदिर कहाँ स्थित है? मुच्छाला महावीर जी का मंदिर कहाँ स्थित है? मुच्छाला महावीर जी का मंदिर घाणेराव में स्थित है। अगला question है, किस मंदिर स्थापत्य की भूमि शैली स्थापत्य शैली की उपशैली मानी जाती है? भूमि शैली होती है वो नागर शैली की उपशैली मानी जाती है। अगला question है, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए? राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के नए अध्यक्ष हरिप्रसाद शर्मा को बताया बनाया गया है। हाल ही में किस महिला को राजस्थान गौरव अवार्ड से सम्मानित किया गया? हाल ही में राजस्थान गौरव अवार्ड से सम्मानित होने वाली महिला स्वाति राठौड़ है, जो नागौर जिले की है। अगला question है, राजस्थान का पहला इंदिरा महिला शक्ति केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? राजस्थान का पहला इंदिरा महिला शक्ति केंद्र मानसरोवर जयपुर में स्थापित किया जाएगा। अगला question है, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण में श्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले जिलों के चयन में राजस्थान के निम्न में से किस जिले को राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम स्थान प्रदान किया है? राजसमंद ने राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम स्थान प्रदान किया है। अगला question है, हाल ही में राज्य सरकार द्वारा प्रदेश के कितने जिलों को मुख्यालयों में ग्रीन एनर्जी सिटीजन के रूप में विकसित किए जाने की घोषणा की है? हाल ही में राज्य सरकार ने 33 जिलों प्रदेशों को 33 जिलों को ग्रीन एनर्जी सिटीजन के रूप में विकसित किए जाने की घोषणा की है। अगला question है, निम्नांकित में से कौन सा राजस्थान विधानसभा के प्रथम गैर कांग्रेसी अध्यक्ष थे? निम्नांकित में से कौन राजस्थान विधानसभा के प्रथम गैर कांग्रेसी अध्यक्ष थे? कौन थे? लक्ष्मण सिंह राजस्थान विधानसभा के प्रथम गैर कांग्रेसी अध्यक्ष थे। अगला question है, किस विधानसभा चुनाव में राजस्थान विधानसभा की सदस्य संख्या एक सौ चौरासी से बढ़ाकर 200 कर दी गई थी? छठवीं विधानसभा चुनाव में राजस्थान विधानसभा की संख्या सदस्य संख्या एक सौ चौरासी से बढ़ाकर 200 कर दी गई थी। अगला question है, सन उन्नीस सौ बावन में पीरिसिमन आयोग, सन उन्नीस सौ बावन में पीरिसिमन आयोग ने राजस्थान विधानसभा की सदस्य संख्या कितनी निर्धारित की थी? सन उन्नीस सौ बावन में पीरिसिमन आयोग ने राजस्थान विधानसभा की सदस्य संख्या 160 निर्धारित की थी सन उन्नीस सौ बावन में।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यों में विधान परिषद का गठन किया जा सकता है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद 169(3 के अनुसार, 169(3 के अनुसार राज्यों में विधान परिषद का गठन किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2000 तक इनमें से किस भवन को राजस्थान विधानसभा के रूप में उपयोग किया जा रहा था? वर्ष 2000 तक, वर्ष 2000 तक सवाई मानसिंह टाउन हॉल को, सवाई मानसिंह टाउन हॉल को राजस्थान विधानसभा के रूप में उपयोग किया जा रहा था। अगला क्वेश्चन है, सुबटिया लोकगीत का संबंध किससे है? सुबटिया लोकगीत का संबंध भील स्त्री से है। अगला क्वेश्चन है, भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत जिसे स्त्री पुरुष एक साथ मिलकर गाते हैं। भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत है जिसे स्त्री और पुरुष साथ मिलकर गाते हैं, कौन सा होता है? हमसीडो। अगला क्वेश्चन है, छेड़े किस प्रकार के अवसर पर गाए जाते हैं? छेड़े किस प्रकार के अवसर पर गाए जाते हैं? छेड़े शिशु मृत्यु दर पर छेड़े गाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा प्रसिद्ध राजस्थानी गीत एक युवती के सौंदर्य का वर्णन करता है? कौन सा राजस्थानी प्रसिद्ध राजस्थानी गीत है जो एक युवती के सौंदर्य का वर्णन करता है? मुंबई प्रसिद्ध राजस्थानी गीत है जो युवती के सौंदर्य का वर्णन करता है। अगला क्वेश्चन है, रतवाई लोकगीत किस क्षेत्र में गाए जाते हैं? रतवाई लोकगीत है वो मेवात क्षेत्र में गाए जाते हैं। रतवाई, रतवाई लोकगीत मेवात क्षेत्र में गाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक लोकप्रिय राजस्थान में पर्वतीय क्षेत्र का नहीं है? कौन सा लोकप्रिय राजस्थान के पर्वतीय क्षेत्र का नहीं है? ये पटेलिया राजस्थान के पर्वतीय क्षेत्र का है, बिछिया भी राजस्थान के बिछियो, बिछियो भी राजस्थान के पर्वतीय क्षेत्र का है, लालर भी राजस्थान के पर्वतीय क्षेत्र का है, लेकिन जो ये है कुर्जा, ये कुर्जा राजस्थान के पर्वतीय क्षेत्र का नहीं है। अगला क्वेश्चन है, घूघरी केवड़ा आदि लोकगीत किस क्षेत्र से संबंधित है? घूघरी केवड़ा आदि लोकगीत राजस्थान के किस क्षेत्र से संबंधित है? राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र से संबंधित है घूघरी केकड़ा। अगला क्वेश्चन है, लांगुरिया गीत किस मेले का आकर्षण है? लांगुरिया गीत किस मेले का आकर्षण? लांगुरिया गीत है वो केला देवी के मेले का आकर्षक है, आकर्षण है। बीकानेर की गायिका अल्लाह जिल्ला बाई किस राग के गाने के लिए प्रसिद्ध थी? बीकानेर की गा-, गायिका अल्लाह जिल्ला बाई मांड गायकी के लिए प्रसिद्ध थी। अगला क्वेश्चन है, जारोवा लोकगीत, जोरावा लोकगीत का संबंध है। जोरावा, जोरावा लोकगीत का संबंध किससे है? जैसलमेर से। जोरावा लोकगीत का संबंध किससे है? जैसलमेर से। अगला क्वेश्चन है, राणा कुंभा को निम्नांकित वाद्य यंत्रों में से किसमें दक्षता हासिल थी? राणा कुंभा को वीणा में, वीणा वाद्य यंत्र में दक्षता हासिल थी। अगला क्वेश्चन है, महाराणा कुंभा ने देश देश पर विजय प्राप्त करने के उपलक्ष्य में विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। महाराणा कुंभा ने मालवा और गुजरात की सेना पर विजय स्त-, विजय प्राप्त करने के बाद में विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था।
अगला क्वेश्चन है, सारंगपुर का युद्ध, सारंगपुर का युद्ध कब हुआ था? चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में होता। किन राज्यों के मध्य हुआ था? सारंगपुर का युद्ध हुआ था मेवाड़ और मेवाड़ और मालवा के मध्य हुआ था। मेवाड़ की तरफ से राणा कुंभा लड़े थे और मालवा, मालवा की तरफ से कौन थे? सुल्तान महमूद खिलजी थे, जिसमें महाराणा कुंभा की विजय हुई थी और सुल्तान महमूद खिलजी इस युद्ध में हार गए थे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस रचना ने अमीर खुसरो ने चित्तौड़ पर अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण का वर्णन किया है? चित्तौड़, अमीर खुसरो ने चित्तौड़ पर अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण का वर्णन किया है। किसमें किया है? खाजाइन उल फतूह में। खाल-, खाज-, खाजाइन उल फुतूह में अमीर खुसरो ने चित्तौड़ पर अलाउद्दीन खिलजी का आक्रमण का वर्णन किया है। अगला क्वेश्चन है, सारंगपुर का युद्ध कब लड़ा गया था? सारंगपुर का, सारंगपुर का युद्ध चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में लड़ा गया था। राणा कुंभा और सुल्तान महमूद खिलजी के मध्य लड़ा गया था। इसमें राणा कुंभा की इसमें विजय हुई थी। अगला क्वेश्चन है, तेरह सौ तीन ईस्वी में चित्तौड़ विजय के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ का नया नाम क्या रखा था? खिजराबाद। तेरह सौ तीन ईस्वी में चित्तौड़ विजय के बाद अलाउद्दीन ने चित्तौड़ का नया नाम खिजराबाद रखा था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कालानुक्रम दृष्टि से सही है? कौन सा कालन काल कालक्रम है जो इसके अनुसार सही है? कौन सा है? जैतर सिंह, तेज सिंह और समर सिंह। जैतर सिंह, तेज सिंह और समर सिंह का कालक्रम कालानुक्रम एकदम सही है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का कौरव कौन सा पूर्व राजवंश शैव परंपरा का निर्वहन करता है? राजस्थान का कौन सा पूर्व राजवंश है जो शैव परंपरा का निर्वहन करता है? कौन सा? गुहिल। गुहिल राजवंश है जो राजस्थान में पूर्व शैव परंपरा, शैव परंपरा है उसका निर्वहन करता है। अगला क्वेश्चन है, कुंभा का गुजरात के साथ संघर्ष का प्रारंभिक कारण का क्या था? कुंभा का गुजरात के साथ संघर्ष का प्रारंभिक कारण क्या था? नागौर विवाद। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक ग्रंथ कुंभा द्वारा रचित नहीं है? कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ कौन सा? संगीत राज की रचना कुंभा द्वारा की गई। संगीत मीमांसा भी कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ है। रसिक प्रिया भी कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ है, लेकिन कौन से कौन कौन सा नहीं है? ये राजवल्लभ द्वारा, ये राजवल्लभ ग्रंथ है जो कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह कौन सा जिला है जो किसी भी अन्य राज्य या देश की सीमा के देश के साथ सीमा नहीं रखता? निम्नलिखित में से राजस्थान का वह कौन सा जिला है जो किसी भी देश, किसी भी अन्य राज्य या देश के साथ सीमा नहीं रखता? कौन है? जोधपुर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का सबसे कम एवं सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला जिला कौन सा है? राजस्थान का सबसे कम एवं सर्वाधिक अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला जिला जिले निम्न में से कौन से? इनमें से जिनमें कौन से? बाड़मेर और झालावाड़। बाड़मेर और झालावाड़, बाड़मेर और झालावाड़। बाड़मेर सबसे कम बनाता है और झालावाड़ सबसे ज्यादा बनाता है।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में कौन से जिला उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा से लगा हुआ? राजस्थान का कौन सा जिला है जो उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा से लगा हुआ है? भरतपुर और धौलपुर। भरतपुर और धौलपुर ऐसे जिले राजस्थान के जो उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा से लगे हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला राजस्थान मध्य प्रदेश सीमा पर स्थित, राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा पर स्थित नहीं है? बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, उदयपुर और झालावाड़। इनमें से कौन सा जिला है जो राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा पर स्थित नहीं है? उदयपुर। कौन सा? उदयपुर, जो राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा पर स्थित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस जिले की सीमा गुजरात को स्पर्श नहीं करती है? वह है कौन सा जिला है इनमें से जिनकी जिनकी सीमा गुजरात को स्पर्श नहीं करती है? प्रतापगढ़, जालौर, बाड़मेर, डूंगरपुर। इनमें से कौन सा जिला है जिसकी सीमा गुजरात को स्पर्श नहीं करती है? प्रतापगढ़ की सीमा गुजरात को स्पर्श नहीं करती है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के जिस जिले की सीमा अंतर्राज्यीय व अंतर्राष्ट्रीय दोनों है वह है राजस्थान का कौन सा जिला है जिसकी सीमा अंतर्राज्यीय व अंतर्राष्ट्रीय दोनों है? कौन सा है? गंगानगर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य की सर्वाधिक लंबी सीमा किस राज्य के साथ है? राजस्थान राज्य की सर्वाधिक लंबी सीमा किस राज्य के साथ है? राजस्थान राज्य की सर्वाधिक लंबी सीमा मध्य प्रदेश के साथ है। कितनी? 1600 किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, रेड क्लिफ पर स्थित राजस्थान के जिलों का क्षेत्रफल में अवरोही क्रम किसमें? क्षेत्रफल में अवरोही क्रम पूछा। रेड क्लिफ पर स्थित राजस्थान के जिले हैं उनका क्षेत्रफल में अवरोही क्रम, क्षेत्रफल में अवरोही क्रम सबसे ज्यादा क्षेत्रफल किसका है? सबसे ज्यादा है जैसलमेर का। उसके बाद में बाड़मेर, बाड़मेर के बाद में बीकानेर, बीकानेर के बाद में श्री, बीकानेर के बाद में गंगानगर। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 3, जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, बीकानेर और गंगानगर। अगला क्वेश्चन है, इनमें से राजस्थान के किस जिले की सीमा पाकिस्तान के साथ नहीं लगती है? पाकिस्तान के साथ बाड़मेर की जिला पाकिस्तान के साथ लगती है, इसमें क्या पूछा है? नहीं लगती है। और बीकानेर की भी पाकिस्तान के साथ लगती है, गंगानगर की पाकिस्तान के साथ लगती है, लेकिन हनुमानगढ़ एक ऐसा जिला है जिसकी सीमा पाकिस्तान से नहीं लगती है। अगला क्वेश्चन है, रेड क्लिफ रेखा पर राजस्थान का विस्तार है। रेड क्लिफ रेखा पर राजस्थान का विस्तार हिंदूमल कोट गंगानगर से बाकासर बाड़मेर तक है। हिंदूमल कोट गंगानगर से बाकासर बाड़मेर तक राजस्थान का रेड क्लिफ रेखा पर राजस्थान का विस्तार है। अगर आप आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, और ये एनसीईआरटी की सीरीज आपको 1000 क्वेश्चन के तब तक जारी रहेगी। तब तक के लिए आप थैंक यू, बाय।